Hello everyone, welcome to Lil's learning. और आज की इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ कि बच्चों को exam की तैयारी करानी किस तरह से है। कुछ ऐसे सिंपल से टिप्स एंड ट्रिक्स जिनको आप फॉलो करेंगे और उसके बाद आपको अच्छा खासा रिजल्ट देखने को मिलेगा। बच्चों के exam में परफॉर्मेंस का ग्राफ एकदम ऊपर जाएगा।
वीडियो
वीडियो स्टार्ट करते हैं, पर उससे पहले मैं आपको बहुत बड़ा वाला thank you भी बोलना चाहूंगी, क्योंकि आप हमारे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के लिए इतने सारे एफर्ट्स जो करते हैं। बच्चों के साथ कहीं ना कहीं पेरेंट्स के भी एग्जाम्स ही चल रहे होते हैं, नहीं? चलिए मैं एग्जाम्पल लेके चलती हूँ अपने बेटे का। वो सेकंड क्लास में है और उसका ईवीएस का exam है। सिलेबस में तीन चैप्टर ये आने वाले हैं, तो आपको उसकी तैयारी अब करानी किस तरह से है, तो let's see.
Chapter
chapter आ रहे हैं nine, sixteen and seventeen. For example मैं सिक्सटीन को लेती हूँ, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन। तो सारे तीनों के तीनों चैप्टर का रिवीजन तो मैं उसे एक साथ नहीं करवाऊंगी, वन बाय वन करवाऊंगी, बीच बीच में ब्रेक भी लूंगी और अगर छुट्टियां बीच में हैं तो पूरा थ्रू आउट the day मैं उसे एक ही चैप्टर का रिवीजन करवाने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो करना यह है कि बच्चों को पूरे चैप्टर की रीडिंग करवानी है, बट ड्यूरिंग रीडिंग आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको पीछे की सारी एक्सरसाइजेस को पढ़ लेना है। फॉर एग्जांपल ये टिक द करेक्ट ऑप्शंस हैं, तो इसको मैं एक एक करके सबको रीड कर लूँगी और जब मैं रीडिंग करवाऊंगी और जहाँ पर भी ये वाले सेंटेंसेस आ रहे होंगे तो वहाँ पर मैं उस सेंटेंस की रीडिंग उसको दो बार करवाऊंगी।
एक्सप्लेन
एक्सप्लेन करते हुए मैं उसे ये चीज़ पूछती हुई भी चलूँगी। जैसे पहला वाला ही था, we post our letters और greeting cards in a post box. तो यहीं पर मैं उससे बार बार पूछूंगी कि कहाँ पर हम पोस्ट करते हैं अपने लेटर्स को, पोस्ट बॉक्स में। कहाँ पर करते हैं हम ग्रीटिंग कार्ड्स को पोस्ट, पोस्ट बॉक्स में। तो इस तरह से वो जब बाद में एक्सरसाइजेस करेगा तो उसको ये चीज़ ध्यान आएगी कि हाँ मम्मी ने मुझसे बार बार पूछा था, और उसको वो चीज़ एकदम से दिमाग में सेट भी हो जाएगी। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन आंसर्स पर। यहाँ पर क्वेश्चंस दिए गए हैं कुछ पैराग्राफ्स में, बट मैं जब उससे रिवीजन करवाऊंगी, उससे लिखवाऊंगी तो मैं पैराग्राफ फॉर्म में नहीं करवाऊंगी। मैं उसको इस तरह से ये फ्लो चार्ट बना के उसके सामने प्रेजेंट करूंगी और उससे जब लिखवाऊंगी तो इसी तरह से लिखवाऊंगी।
मैं
जैसे यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन ही दिया गया है, what are the personal means of communication. तो उसको क्वेश्चन की फॉर्म में ना लिखे, मैं इस तरह से फ्लो चार्ट के फॉर्म में उसको दूंगी कि जब भी वो exam में परफॉर्म करे तो उसे ये चार्ट एक तरह से याद आए। Means of mass communication, newspaper, magazine, radio, television, तो उसको ये चीज़ याद आएगी कि हाँ मैंने इस तरह से कुछ फोर वर्ड्स लिखे थे। सीधे सीधे मैं उससे क्वेश्चन आंसर्स लिखवाने के बजाय मैं इस तरह से फ्लो चार्ट या फिर डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ का की हेल्प लूंगी। ओके, फॉर एग्जांपल अब सेवनटीन चैप्टर पे आते हैं, ट्रांसपोर्ट एंड सेफ्टी। अब क्योंकि इसमें सारी बातें ट्रांसपोर्ट के बारे में हुई हैं तो रीडिंग कराते समय मैं उसका फोकस इन पिक्चर्स के ऊपर डालूंगी कि, और जो भी चीज़ मैं उसे बताऊंगी तो उसमें उसका ध्यान उस पिक्चर की तरफ तुरंत लेके जाऊंगी।
जैसे
जैसे व्हीकल्स पुल्ड बाय एनिमल्स, तो जैसे ही उसका आंसर आएगा तो मैं बजाय उसे लिखवाने के या पूछने के उसका ध्यान पिक्चर्स की तरफ लेके जाऊंगी। It actually helps कि जब बच्चे राइटिंग पे आते हैं तो उन्हें वो पिक्चर्स याद आ जाती हैं।
चैप्टर
चैप्टर की एक्सरसाइज कराते हुए मैं कुछ क्वेश्चंस उसके लिए अपनी तरफ से बना दूंगी और कुछ जो उसकी बुक नोटबुक में दिए हुए होंगे वो भी ले लूंगी।
और जब वो इस तरह के क्वेश्चंस करेगा तो मैं उसे स्पेलिंग के लिए हिंट भी दे दूँगी, यानी जो भी इसका आंसर होगा उसकी आधी स्पेलिंग मैं लिख दूँगी, क्योंकि ये वाली इस तरह की एक्सरसाइज कराने से ना बच्चों को स्पेलिंग मिस्टेक्स करने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम हो जाती है, वो स्पेलिंग मिस्टेक्स बहुत कम करते हैं। इसके अलावा मैं उसे ओरल क्वेश्चंस बहुत सारे करती रहती हूँ और रिलेटेड टू द टॉपिक और चैप्टर जो भी मेरे आसपास चीज़ें मुझे दिखती रहती हैं या फिर टीवी में या फिर मोबाइल में, मैं उसके सामने चीज़ों को रिप्रेजेंट करती रहती हूँ। तो इससे क्या होता है, वो चीज़ों को रिलेट कर पाता है, क्योंकि अभी मुझे पता है exam चल रहा है, ये वाला चैप्टर आना है, तो उस चैप्टर से रिलेटेड जो भी चीज़ें होंगी उसको रिलेट करते हुए वो चीज़ों को जल्दी से समझता रहेगा और चीज़ों को याद भी रखेगा। तो भाई लास्ट में तो मैं यही बोलना चाहूँगी कि आप पूरा का पूरा सिलेबस एक साथ रिवाइज मत करवाइए, टॉपिक वाइज करवाइए और बीच में ब्रेक ले के मल्टीपल रिवीजन लगाइए।
रखेगा।
Everything will be more easier than before. So I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching, bye.